नमस्कार दोस्तों, company HLE Glascoat limited 11 तारीख को अपना क्वार्टर थ्री का रिजल्ट दिखाया दोस्तों। रिजल्ट में इतना दम नहीं है, कंपनी का प्रॉफिट डाउन है, ईपीएस में भी दोस्तों यहाँ पर प्रेशर नजर आ रहा है। बट अगर हम बात करेंगे कंपनी के ऊपर, कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त है। केमिकल प्रोजेक्ट, केमिकल प्रोसेस के लिए दोस्तों ये बहुत सारे इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर करते हुए नजर आता है। एक लौता ऐसा कंपनी है दोस्तों जिसका कि मार्केट शेयर 60% से भी ज़्यादा है अपने सेगमेंट में। कंपनी के ऊपर डिटेल में बात करेंगे, पहले मैं आपको दिखाता हूं कंपनी का रिजल्ट। दोस्तों रिजल्ट कैसा है इसको हम पहले थोड़ा सा देख लेते हैं। कंसोलिडेटेड बेसिस पे हम देखेंगे कंपनी का। अगर मैं बताऊं टोटल इनकम देखिए 15,884 लाख यहां पर आते हुए आपको नजर आएगा। अगर हम इसको करोड़ में कन्वर्ट करेंगे देखिए ये 158 करोड़ का यहाँ टोटल इनकम इस क्वार्टर तक, एक क्वार्टर में आते हुए आपको दिखेगा। पिछले क्वार्टर में कितना था 125 करोड़, 125 करोड़ से एक करोड़, ठीक है। यहाँ पर टोटल इनकम में क्यू वन क्यू बेसिस पे एक जंप कंपनी दिखाया। और इसका अगर मैं बात करूं पिछले फाइनेंशियल ईयर के क्वार्टर थ्री के टोटल इनकम कितना था 132 करोड़, 132 करोड़, 158 करोड़, 125 करोड़, 158 करोड़, बोथ वाई ऑन वाई बेसिस और क्यू एन क्यू बेसिस में टोटल इनकम में आपको जंप मिल गया है। नेक्स्ट अगर 9 महीने की परफॉर्मेंस को मैं अगर बताऊं, देखिए 338 करोड़ था, 409 करोड़ आते हुए आपको दिखेगा। 9 महीने में परफॉर्मेंस में ही टोटल इनकम यहां पर बढ़ते हुए नजर आएगा। नेक्स्ट बात करूंगा कंपनी का जो है दोस्तों एक्सपेंस वगैरह हम नहीं देखेंगे, कंपनी का सीधे चलेंगे। कंपनी का जो है दोस्तों यहाँ पर profit for the period, profit before tax को भी हम छोड़ने वाले हैं, इसको नहीं देखेंगे, सीधे प्रॉफिट में चलते हैं। और अगर मैं बताऊं ये देखिए 15 करोड़ का प्रॉफिट आया है, सॉरी ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स है। प्रॉफिट फॉर द पीरियड देखिए 7 करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पर कंपनी का दर्ज होते हुए आपको दिखेगा इस क्वार्टर में, यहाँ पर देख सकते हैं। और ये पिछले क्वार्टर की अगर बात करूं ये 13 करोड़ था, यहाँ पर देखिए प्रॉफिट में आपको गिरावट नजर आएगा। और इसका पिछले फाइनेंशियल ईयर का क्वार्टर थ्री के में देखिए 17 करोड़ का दोस्तों यहाँ पर प्रॉफिट था, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं तीनों मैट्रिक्स में दोस्तों कंपनी यहाँ पर गिरावट दिखा दिया है। 9 महीने की परफॉर्मेंस में क्या हुआ है देखिए तीन सौ चौवन करोड़ था, कितना आया है 349 करोड़। यहाँ पर प्रॉफिट देखिए कंपनी का डाउन हो गया है, यहाँ पर गिरावट हो गया है। नेक्स्ट बात करेंगे कंपनी का ईपीएस। ईपीएस में क्या हो रहा है देखिए ईपीएस की अगर बात करेंगे 0.55 था जो कि लॉस माइनस में था दोस्तों, अब थोड़ा सा ये 0.05 पॉजिटिव में आया है। 9 महीने में देखिए 2 रुपया से अब 0.92 जो कि नेगेटिव होते हुए आपको नजर आएगा। कंपनी देखिए इस क्वार्टर में इतना अच्छा देख पा रहे हैं आप, कंपनी की ओर से जो परफॉर्मेंस निकल के नहीं आया है दोस्तों। बाकी अगर कंपनी के बारे में बात करूं, एक क्वार्टर खराब होता है तो कंपनी खराब नहीं होता है। कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है, बहुत बढ़िया रिटर्न भी अपने इन्वेस्टर को दे चुका है। और फाइनेंस, हर फाइनेंशियल पैरामीटर को भी अगर देखेंगे दोस्तों ये भी इसका ज़बरदस्त नज़र आता है।
बाकी अगर रिजल्ट के चलते दोस्तों आने वाले समय में कंपनी में प्रेशर आता है, प्रेशर बनता है, तो एक मौका होगा कंपनी को यहाँ पर जो है एक्युमुलेट करने के लिए या दोस्तों यहाँ पर इसको इसमें नई पोजीशन बनाने के लिए। बाकी कंपनी बहुत भाग चुका है, देखिए सात हज़ार पाँच सौ उनचास रुपये का फिफ्टी टू वीक हाई निकल के आता है। सिर्फ देखिए छः हज़ार तीन सौ छत्तीस रुपया में भी ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है, ज़्यादा कुछ गिरावट नहीं है। आने वाले समय में अगर ये चार हज़ार पाँच हज़ार तक आता है तो दोस्तों एक बहुत मौ-, बड़ा मौका साबित हो सकता है। कंपनी के और कुछ पॉइंट के ऊपर बात करेंगे। कंपनी का आइए पहले थोड़ा सा बिजनेस को भी हम डिटेल में देख लेते हैं। कंपनी अगर देखेंगे दोस्तों, कंपनी का जो प्रोडक्ट वाइज बिजनेस को हम डायरेक्टली देखेंगे। ये देखिए पहले हम देखते हैं preferred supply of largest player in filtration and drying. देखिए जो केमिकल प्रोसेस में जो फिल्ट्रेशन मशीन यूज होता है और ड्राइंग मशीन यूज होता है, इसका ये लार्जेस्ट प्लेयर है, लार्जेस्ट मार्केट शेयर भी है, टेक्नोलॉजी लीडर भी है और एक प्रीफर्ड सप्लायर है। इस सेगमेंट में देखिए 60% मार्केट शेयर कंपनी एक्वायर करके रखा है। कितना? 60%। कंपटीटर वन इसका 20% है, कंपटीटर टू का भी इस आसपास है और जो छोटा मोटा कंपनी है इसका ना के बराबर यहाँ पर नजर आता है market share. World's largest manufacture of A N F D, यहाँ पर ये जो ए एन एफ डी है इसको आप इस सेगमेंट इस फील्ड से हैं तो आप भली भांति जानते होंगे। देखिए 500 फिल्टर्स पर एनम कंपनी बनाता है, 17% सी ए जी आर से पिछले 15 साल से ये सेगमेंट ग्रो करते हुए आपको दिखेगा। 60% मार्केट शेयर इन इंडिया है। नेक्स्ट अगर इसका प्रोडक्ट वो देखेंगे, ग्लास लाइन इक्विपमेंट बनाता है, one of the largest player in glass line equipment है, 30% मार्केट शेयर इसमें कंपनी का है जो कि एक्वायर करके रखा है। कंपनी का जो डी रिस्किंग एंड डाइवर्सिफिकेशन को देखेंगे, यहाँ पर जो है not more than 37 revenue is generated from a single product. देखिए ऐसा नहीं है कि सिंगल प्रोडक्ट से पूरा रेवेन्यू आता है, पूरा डाइवर्सिफाइड है, हर सेगमेंट से कंपनी का रेवेन्यू आते हुए आपको नजर आएगा। इसका तो गया दोस्तों बिजनेस। नेक्स्ट आइए कंपनी का जो और कुछ, मैं सीधे कंपनी का जो दोस्तों यहाँ पर डायरेक्टली आपको लेके चलूंगा, कंपनी का जो कस्टमर्स, जो की की कस्टमर्स हैं ये कौन कौन है, का किसको ये कंपनी अपना जो प्रोडक्ट बेचता है, इसके ऊपर लेके चलता हूं। ये देखिए मर्क्यूरी क्लाइंट्स, सॉरी क्लाइंट्स अगर देखेंगे तो ये रिलेशनशिप क्लाइंट्स बोलेंगे, डिवीज लैब, जीएसके, बड़ी बड़ी कंपनियां देखिए फार्मा सेगमेंट से, UPL, Atul limited chemical segment से, ये मोइल, बड़ी बड़ी कंपनियां दोस्तों, डॉक्टर रेड्डीज देख पा रहे हैं आप, ये लारूस लैब, आरती इंडस्ट्री जैसे कंपनियां इसकी जो है इक्विपमेंट खरीदते हैं और इसके क्लाइंट्स नजर आते हैं। रिसेंटली ये देखिए कंपनी का एक जबरदस्त डेवलपमेंट भी हुआ है। ये देखिए थलेटेक जीएमबीएच, इसको भी कंपनी जर्मनी और यूएसए को ये कंपनी देखिए टोटली 100% एक्वायर करते हुए आपको दिखेगा। नेक्स्ट बात करेंगे कंपनी का दोस्तों कुछ ऑर्डर बुक के ऊपर बात करेंगे। कंपनी के बहुत जबरदस्त ऑर्डर बुक भी है कंपनी का। ये देखिए यहाँ पर अगर order book number of months देखिए, कंपनी फिल्ट्रेशन एंड ड्राइंग के सिक्स मंथ का ऑलरेडी ऑर्डर है और ग्लास लाइन इक्विपमेंट से देखिए जो थैलेटिक से एट और HLE Glascoat का खुद का जो है सिक्स नंबर ऑफ मंथ्स ये ऑर्डर बुक कंपनी है। इन्वेंट्री ब्रेकअप की अगर बात करेंगे, इन्वेंट्री देखिए 176 करोड़ का कंपनी के पास ऑलरेडी मौजूद है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों कंपनी के शेयर शेयर प्राइस तो हमने देख लिए थे छह हज़ार तीन सौ छत्तीस रुपया में ट्रेड कर रहा है। कंपनी का मैं बात करूंगा दोस्तों रिटर्न प्रोफाइल देखिए धमाकेदार रिटर्न दे दिया है। तीन साल का देख पा रहा हूं तीन हज़ार पाँच सौ सात परसेंट का रिटर्न आ गया है, एक साल का तीन सौ अड़सठ परसेंट रिटर्न है। और देखिए पिछले तीन महीने से ज़्यादा कुछ परफॉर्मेंस निकल के नहीं आ रहा है दोस्तों, एक कंसोलिडेशन पीरियड में चल रहा है। आने वाले समय में ये बहुत बड़ा धमाका कर सकता है। थोड़ा बहुत रिजल्ट के चलते प्रेशर दिख सकता है, बट दोस्तों लंबे समय की अगर मैं बात करूं ये तो लॉन्ग टर्म का खिलाड़ी है, बहुत बड़ा वेल्थ क्रिएट करके भी देने की दमखम और रखता है। कंपनी देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 65.05% की डिलीवरी भी उठाते हुए आपको नजर आएगा। कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी हम डिटेल में थोड़ा देख लेंगे। देखिए 70.32% की होल्डिंग प्रमोटर रखते हैं, कोई भी शेयर इनका प्लेस होते हुए भी नहीं दिख रहा है। एफआईआई क्या कर रहे हैं देखिए, एफआईआई अपने होल्डिंग बढ़ा के पाँच दशमलव जीरो तीन परसेंट करते हुए नजर आ रहे हैं। डीआईआई की क्या कंडीशन है देखिए, डीआईआई के पास भी थोड़ा बहुत होल्डिंग है जो कि 0.85% नजर आता है। बाकी पब्लिक देखिए तेईस दशमलव आठ परसेंट की होल्डिंग रखते हुए नजर आते हैं। कंपनी अच्छा है। कंपनी के और कुछ पैरामीटर को अगर देखा जाए दोस्तों, देखिए रिटर्न ऑन इक्विटी काफी जबरदस्त है, 38.84% लेटेस्ट दर्ज हुआ है। लेटेस्ट आरओसी देखिए 45.33% नजर आता है। नेट प्रॉफिट मार्जिन 10.8% दर्ज हुआ है। डेप्ट टू इक्विटी 0.69 एक से नीचे है दोस्तों। कंपनी के पास कर्जा भी ज़्यादा नजर नहीं आता है। कंपनी अच्छा है, बिल्कुल आप इसको नज़र बना के चल चल सकते हैं, अपने रडार पर रख सकते हैं दोस्तों। आने वाले समय में इसको वॉच लिस्ट में रखिए, कैसा इसका परफॉर्मेंस हो रहा है इसके हिसाब से इसको, इसके अकॉर्डिंगली आप इसमें डिसीजन लें। बाकी कंप्लीट डिसीजन तो आपके खुद का ही रहने वाला है। बस आज के लिए इतना था। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देंगे। जय हिंद।